मैं कहता हूँ वो अपने वक्त से बहुत आगे के या लीडर या एक स्पिरिचुअल गुरु के तौर पे जाने जाते थे। अपने वक्त पे जो कुछ उस दौरान जो कुछ हुआ या जितने भी उनको लेकर कंट्रोवर्सीज जुड़ी रहीं, उन चीज़ों को हमने ज़्यादा छेड़ने की कोशिश नहीं की है। लेकिन पहली इकलौती फ़िल्म है जो ओशो रजनीश की ज़िंदगी पर आधारित रही है, ये इस फ़िल्म की खास बात है।
अखबार में खबरें थी कि आप तीन तीन अवतारों में इसमें नजर आने वाले हैं तो वो एग्जैक्टली क्या है हमारे देखने वालों
जी जी हाँ मैं Rebellious Flower में एक ट्रिपल रोल प्ले कर रहा हूँ क्योंकि तीन ऐसे किरदार थे जो जो ओशो की ज़िंदगी में आए थे जब वो काफ़ी कम उम्र के थे, सात साल के, इक्कीस साल की उम्र के या चौदह पंद्रह साल के। तो मैं चूँकि हमारे प्रोड्यूसर और जो इस फ़िल्म के कहानीकार भी हैं स्वामी जगदीश भारती, उनसे हमने इस बारे में चर्चा की कि मैंने बोला एज एन एक्टर मेरी इच्छा है कि मैं कुछ कुछ अलग करूँ तो मुझे तीनों किरदार निभाने का मौका मिले और स्वामी जगदीश भारती का अप्रूवल मिला और मुझे खुशी हुई कि मैं यह काम कर पाया।
कुछ रिसर्च वगैरह अपने रोल के लिए आपने की?
Research
So Mantra movie movie inspire हुई है life and vision of Osho तो उसको लेकर क्या कहना चाहेंगे?
जी। ओशो रजनीश एक एक ओशो रजनीश अपने आप में हिंदुस्तान के सबसे सुविख्यात स्पिरिचुअल गुरुज में से एक हैं। एक वक्त पर उनको सेक्स गुरु के नाम से भी जाना जाता था, परंतु केवल सेक्स गुरु के नाम से उनको जब चूँकि लिमिट कर दिया गया तो हमने सोचा कि कम से कम आने वाली इस पीढ़ी को कुछ तो मालूम पड़े कि आखिर ओशो रजनीश रियली में थे कौन। आ, भले ही उनकी किताब संभोग से समाधि की ओर की बात करें, जहाँ पर पूरी दुनिया ने कहा कि भाई ये इंसान तो सेक्स बेचता है, ये सेक्स का देवता है और इनके आश्रम में खुलेआम नंगाई होती है और सेक्स चलता है। ये बहुत ही एक सीमित मानसिकता की सोच रही है और जैसा कि आपको मालूम ही है हमारे देश में तो सवाल पूछने वालों को किस तरीके से दबा दिया जाता है या उसको गलत साबित कर दिया जाता है। ओशो ने बहुत से सवाल पूछे और वो सवाल किस प्रकार आए उसके जहन में, इसी पर आधारित थी पूरी फ़िल्म है।
सर मूवी ओशो पे अ, हुई है तो लाइक मूवी का नाम है Rebellious Flower तो वो क्या रिलेटेड है?
जी। आम, रजनीश से एक वक्त पर पूछा गया था कि वो आ, आ, वो एक चित्र बनाए, तो उन्होंने कुछ ऐसा चित्र बनाया था जिस पर एक नजर से देखो तो गुलाब था, दूसरी नजर से देखो तो वो एक योद्धा था। तो वो बोले मैं एक ऐसा गुलाब हूँ जो अपनी खुशबू, अपनी महक को लोगों तक पहुँचाने के लिए कोई भी विधि अपनाऊँगा। वो एक क्रांति की क्रांतिकारी थे अपनी सोच से, और उसी क्रांति को, उसी विद्रोह को उन्होंने बड़े संयम से आ, सामने पेश किया और ये कहानी उसी पर आधारित है।
अगर बात करें चाहे आपके किरदार को लेकर तो किस तरह का किरदार आपका निभाए हैं?
मैंने अपने लाइफ के सबसे टफेस्ट रोल्स में से तीन रोल्स यहाँ पर प्ले किए हैं। उनमें से एक साठ पैंसठ साल का एक अधेड़ उम्र का बाबा है, एक चालीस पैंतालीस साल का अघोरी है, एक तीस बत्तीस साल का एक साधक है। तो तीन अलग अलग बाबा, तीन अलग अलग संत, तीन अलग अलग फकीरों का किरदार निभाया है। ये मेरे लिए सबसे खास बात रही कि जिस आश्रम से किसी जमाने में मैंने अपने ओशो जीवन की शुरुआत करी थी, उसी आश्रम में जाकर एक दिन एज एन एक्टर मैंने काम किया। तो ये मेरे लिए बड़े सौभाग्य की बात रही।
इस मूवी में कितने गाने हैं?
फ़िल्म में गाने तकरीबन सात हैं और बेहतरीन गाने क्लासिकल बेस्ड हैं। ये फिल्मी गाने या कमर्शियल गाने नहीं हैं, लेकिन बहुत ही मन को छू जाने वाले गाने हैं। आपको इन गानों की झलक भी हम दे चुके हैं, अगर आप देखें तो आपको बहुत अच्छा लगेगा।
आप कुछ कहना चाहेंगे इसमें?
नहीं, बहुत बहुत शुक्रिया। ओशो कहते रहे हैं, celebration is the way of life, और हम यही उम्मीद करते हैं कि ये सेलिब्रेशन आपके जीवन का भी हिस्सा बने।
Thank you.
Thank you.
Sumit from India TV.
आप।